जय हिंद सभी केंद्रीय कर्मचारी, pension भोगियों तथा भूतपूर्व सैनिकों का स्वागत है आपके अपने भरोसेमंद यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि जनवरी के महीने में केंद्रीय कर्मचारियों, pension भोगियों तथा भूतपूर्व सैनिकों को कौन कौन सी खुशखबरी मिलने वाली है, जैसे डीए में बढ़ोतरी, सैलरी pension में बढ़ोतरी, 18 माह बकाया arrears का भुगतान तथा orop 2 की पहली किस्त कब जारी की जाएगी तथा इस पर क्या लेटेस्ट अपडेट है, इस पर मैं बात करूंगा। बने रहें आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक। यदि फर्स्ट टाइम चैनल पर हैं तो इसे सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें। चलिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि जनवरी का महीना केंद्रीय कर्मचारियों, pension भोगियों तथा भूतपूर्व सैनिकों के लिए काफ़ी अहम है, क्योंकि उनके सैलरी तथा pension संबंधी कई महत्वपूर्ण फैसले इस महीने में लिए जाने वाले हैं। में पहला है डीए में बढ़ोतरी। आपको बता दें कि डीए में इस बार काफ़ी अच्छा उछाल आया है तथा यह 38% से बढ़कर 42% तक जा पहुंचा है, जो इसी महीने में प्रभावी होगा। कुल 4% की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। बढ़ी हुई डीए अप्रैल के pension के साथ दे दिया जाएगा, साथ में जनवरी, फरवरी तथा मार्च का arrear भी दे दिया जाएगा। फलस्वरूप सैलरी तथा pension में 4 से पाँच हज़ार रुपये तक की बढ़ोतरी होगी। केंद्रीय कर्मचारियों, pension भोगियों को इस साल काफ़ी अच्छी सौगात मिलने के आसार नजर आ रहे हैं। 18 महीने के डीए का arrears पर भी सकारात्मक निर्णय लिया जा सकता है। केंद्रीय कर्मचारी यूनियन लगातार सरकार पर बकाया 18 माह डीए को देने के लिए दबाव बना रहा है। साथ ही 2024 इलेक्शन भी अगले ही साल है, ऐसे में बकाया arrears के मिलने की संभावनाएं और भी ज़्यादा प्रबल हो जाती है। अब अगली बड़ी खबर orop 2 को लेकर आ रही है। बता दें कि 9 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट में अंतिम सुनवाई होनी है। सारे प्रोसेस पूरे कर लिए गए हैं तथा अब arrear भुगतान पर ही केवल बात होनी है। बता दें कि ऐसी खबरें आ रही है कि सुप्रीम कोर्ट सरकार को arrears का भुगतान एक ही किस्त में जारी करने का आदेश दे सकती है, यदि सरकार आर्थिक तंगी का हवाला नहीं दे तो। यदि सरकार आर्थिक संकट का हवाला देती है तो सुप्रीम कोर्ट इस बात पर सहमत हो सकती है कि arrears का भुगतान 4 किस्तों में किया जाए तथा यह जो किस्त है वो पहली किस्त मार्च से पहले शुरू हो जाएगा, जिसकी पूरी संभावना है। मिलेंगे दूसरी वीडियो में। जय हिंद।